सो गाइस अगर आपके phone me net nahi chal raha hai तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर सकते हो, चलिए हम आपको बताते हैं। तो यहाँ पर आप अपने फ़ोन में यूट्यूब वगैरह को ओपन करते हैं, आप अपने phone me net चलाने की कोशिश करते हैं बट आपके phone me net नहीं चलता है। तो आपके फ़ोन में इंटरनेट वर्क नहीं कर रहा है, net nahi chal raha hai. इस प्रॉब्लम के कई रीजन हो सकते हैं, सो इनका सोल्यूशन भी कई स्टेप से होगा। सो चलिए वन बाय वन करके सभी स्टेप देखते हैं कि किस तरीके से आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। सो इसके लिए सबसे पहला स्टेप, इसके लिए हम अपने फ़ोन में कुछ सेटिंग करें। सबसे पहले आपको अपने फ़ोन को रिबूट कर लेना है, because काफ़ी लोगों के फ़ोन में इस तरीके से प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है एंड नेट चलने लगता है। सो बड़ा ही सिंपल तरीका है। इसके लिए आप यहाँ पे पावर बटन को दबाए रखेंगे, तो पावर बटन को दबाए रखेंगे, फिर यहाँ पे रिस्टार्ट का ऑप्शन आएगा, कुछ फ़ोन में रिबूट भी लिखा रहता है। तो इस तरीके से आप अपने फ़ोन को यहाँ पर रिस्टार्ट that means reboot करेंगे। अभी आपका फ़ोन स्विच ऑफ होगा एंड ऑटोमेटिक स्विच ऑन होगा। तो इस तरीके से जैसे आपका फ़ोन रिबूट हो जाता है, अब आप अपने phone me net चलाकर चेक करेंगे, यूट्यूब वगैरह ओपन करेंगे। अब दोस्तों आपके phone me net चलने लगेगा। बट अगर आप इस तरीके से अपने फ़ोन को रिस्टार्ट यानी कि रिबूट करते हो एंड फिर भी आपके phone me net nahi chal raha hai, वही प्रॉब्लम है, तो फिर इसका मतलब यह हो सकता है कि आपके फ़ोन के सेटिंग से कहीं ना कहीं कोई प्रॉब्लम होगा जिसकी वजह से नेट नहीं चल रहा होगा। तो चलिए कैसे इसे ठीक करोगे देखते हैं। सो इसके लिए दूसरा स्टेप, फिर आप अपने फ़ोन में ओपन करेंगे सेटिंग्स को एंड उसके बाद में आप नीचे आएंगे, आपको मोबाइल नेटवर्क का ऑप्शन दिखेगा, आप देख सकते हो। सो यहाँ पे मोबाइल नेटवर्क पे क्लिक करेंगे, SIM one and SIM two दोनों दिखेगा, जिस पर भी नेट नहीं चला उस पर क्लिक करेंगे। सो मेरे में वैसे एक ही सिम है एंड एक पर ही नेट नहीं चल रहा है, सो मैं सिम वन पे क्लिक करता हूँ। अब यहाँ पर आप ध्यान से देखिएगा, कुछ सेटिंग्स हैं, इन सेटिंग्स को आपको करना है एंड प्रॉब्लम होगा तो सॉल्व हो जाएगा। सबसे पहले आप नीचे आएंगे, आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाएगा प्रेफर्ड नेटवर्क टाइप, आप इसे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे मेक श्योर करेंगे कि आपके में फाइव जी सेलेक्ट होना चाहिए और अगर आपका फ़ोन फोर जी है तो भाई फोर जी सेलेक्ट होना चाहिए। That means आपका जो भी फ़ोन है वो लेटेस्ट नेटवर्क सेलेक्ट होना चाहिए। सो मेरा फ़ोन फाइव जी है तो भाई फाइव जी ऑलरेडी सेलेक्ट है। ओके, तो ये आप चेक करेंगे, कहीं ऐसा तो नहीं है कि two G three G select हो तो भी नेट नहीं चलेगा, है ना। सो ऊपर जो रहता है five G four G three G ये वाला, इसको आप सेलेक्ट करेंगे, फिर आप बाय आएंगे। उसके बाद में एक्सेस पॉइंट नेम्स पे क्लिक करेंगे, थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे, रीसेट एक्सेस पॉइंट नेम्स पे क्लिक करके रीसेट पे क्लिक करेंगे, फिर आप यहाँ से बाय आएंगे, ऑपरेटर पे क्लिक करेंगे एंड ऑटो सेलेक्ट ये ऑन रहना चाहिए। तो इस तरीके से आप यहाँ पर सेटिंग्स करेंगे एंड यहाँ पे एक सेटिंग्स और रहता है, अगर आपके फ़ोन में दो सिम पड़े होंगे तो डेटा सिम वन पे चालू हो या फिर सिम टू पे, तो वो सेटिंग यहाँ पे दिया होता है। खैर मेरे में एक ही सिम है इसलिए वो नहीं आ रहा है, तो मैं स्क्रीनशॉट लगा दिया हूँ साइड में, आप देख लो। सो जिस सिम पर नेट है उसी सिम पे डेटा ऑन रहना चाहिए, तो ये आप कर लेना, फिर आप यहाँ से बैक आएंगे। तो ये करने के बाद अब आप अपने फ़ोन में चेक करेंगे, आपके phone me net work करना चाहिए। बट अगर ये सेटिंग करने के बाद भी नेट नहीं चलता है, सो इसके लिए मैं आपको बताता हूँ तीसरा स्टेप। गाइस तीसरे स्टेप में सेटिंग्स में ही ऊपर आप सर्च पे क्लिक करेंगे एंड यहाँ पर आप सर्च करेंगे रीसेट।
ओके, जैसे आप रीसेट सर्च करेंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा reset network and Bluetooth settings, आप देख सकते हो। सो यहाँ पे reset network and Bluetooth settings पर क्लिक करेंगे। ध्यान दीजिएगा इसी सेटिंग्स पे क्लिक करेंगे, कहीं अलग नहीं क्लिक करेंगे। रीसेट सर्च करने पे अगर बाई चांस आपको reset network and Bluetooth settings नहीं मिलता है तो आप इस सेटिंग्स को छोड़ भी सकते हो, कोई इतना ज़रूरी नहीं है, बट अगर ये सेटिंग्स मिलता है तो करना इंपॉर्टेंट है, राइट। सो ये इसी सेटिंग्स को ही करिएगा। तो reset network and Bluetooth settings पे क्लिक करेंगे, दोबारा से reset network and Bluetooth settings पे क्लिक करेंगे, अपने स्क्रीन का लॉक डालेंगे। इससे भाई आपके फ़ोन से कुछ भी डिलीट नहीं होता है, सिर्फ नेटवर्क सेटिंग रजिस्टर रिसेट होता है, वहाँ से प्रॉब्लम होता है, then solve हो जाता है एंड नेटवर्क करने लगता है। आप रीसेट पे क्लिक करेंगे एंड आपके फ़ोन का जो नेटवर्किंग सिस्टम है वो पूरा रीसेट हो जाएगा। एंड यहाँ से आप बाइक आएंगे, अपने फ़ोन में डेटा को ऑन करेंगे, फिर दोस्तों आप चेक करेंगे आपके फ़ोन में नेट चलने लगेगा। ओके, तो यहाँ पर आप देख सकते हो। बट अगर ये सभी सेटिंग्स करने के बाद भी नेट नहीं चल रहा है तो गाइज इसका मतलब यह है कि आपके फ़ोन के सेटिंग से कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, आपका फ़ोन बिल्कुल सेटिंग जो है आपके फ़ोन का वो बिल्कुल सही है। इसका मतलब ये हो सकता है कि हो सकता है कि आपके एरिया में अभी नेट ना चल रहा हो, या फिर आपके सिम पर रिचार्ज ख़त्म हो गया हो, या सिम आपके सिम पर डेटा ख़त्म हो गया हो, या फिर यहाँ पर आपके मोबाइल के अंदर कोई ना कोई नेटवर्किंग इशू होगा। तो ये कैसे चेक करोगे? सबसे पहले आपको ये चेक करना है कि आपके आपके मतलब एरिया में नेट चल रहा है या नहीं। तो आपके फ्रेंड्स लोग के जो फ़ोन है उनमें आपका ही सिम, मतलब जिस जो जिस कंपनी का सिम आपके में है अगर उनमें भी पड़ा है, अगर उनमें भी नेट नहीं चल रहा है यानी कि आपके एरिया में इस टाइम नेट नहीं चल रहा है, बट अगर उसमें चल रहा है तो आपके में यहाँ पे नहीं चल रहा है तो फिर नेटवर्किंग इशू हो सकता है। एंड एक बार ये भी चेक कर लेंगे कि भाई डेटा आपके फ़ोन में बचा हुआ है या नहीं है ना। तो ये सारी चीज़ें आप खुद से चेक करेंगे। बट अगर सारा कुछ सही रहता है फिर भी दोस्तों नेट नहीं चल रहा है, सो फिर इसका मतलब ये कंफर्म है कि आपके फ़ोन में नेटवर्किंग प्रॉब्लम है। सो भाई आप सभी के फ़ोन में नेटवर्किंग पूरा सिस्टम अंदर लगा होता है, है ना, हार्डवेयर में। सो वहाँ पे हो सकता है कहीं ना कोई फॉल्ट आ गया हो, हो सकता है नेटवर्किंग एसी में कोई दिक्कत हो गया हो, सो इसकी वजह से नेट नहीं चल रहा होगा। सो इस केस में आप अपने मोबाइल को अपने फ़ोन के सर्विस सेंटर पे दिखाएंगे या फिर किसी भी नज़दीकी मोबाइल रिपेयरिंग दुकान पे, एंड वहाँ पे वो लोग चेक करेंगे एंड आपके फ़ोन में जो भी नेटवर्किंग इशू होगा वो लोग सॉल्व कर देंगे, आपके फ़ोन में नेट चलने लगेगा। सो गाइज ये रहा कंप्लीट सोल्यूशन। अगर आपके फ़ोन में नेट नहीं चल रहा है तो इस तरीके से आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो एंड आपके फ़ोन में नेट चलने लगेगा। गाइज अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो यार वीडियो को लाइक करो एंड चैनल पे पहली बार आए हो तो यार सब्सक्राइब कर लो। चलिए दोस्तों हम आपसे मिलेंगे अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।